हेलो दोस्तों दोस्तों आज मैं कंपेयर करने वाला हूँ आयसर के 2049 BS6 model को अशोक लेलैंड के पार्टनर के साथ। दोनों ही मॉडल BS6 में इंडिया में आ रहे हैं अभी और दोनों ही मॉडल्स चार टायर्स के साथ आते हैं। ये दोनों मॉडल लाइट commercial vehicles हैं। तो स्टार्ट करते हैं। कंपैरिजन स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको मेरे ऐसे ही वीडियोज़ मिलते रहेंगे। तो स्टार्ट करते हैं दोनों गाड़ियों का कंपैरिजन। सबसे पहले देखेंगे इंजन। अशोक लेलैंड में आपको Z D thirty diesel engine मिलता है, जो कि BS6 technology के साथ आता है। बात करें Eicher Pro 2049 की, तो इसमें आपको थ्री सिलेंडर वाला BS6 engine मिलता है। इसमें आइसर का E three double six engine लगा हुआ रहता है। ये दो लीटर का इंजन आइसर की तरफ से इसमें फिट किया जाता है। इस इंजन में चार वाल्व लगे रहते हैं। दोस्तों बात करेंगे दोनों ही मॉडल्स के इंजन के डिस्प्लेसमेंट के बारे में। अशोक लेलैंड का जो पार्टनर मॉडल है चार टायर वाला, इसका इंजन आपको उनतीस सौ तिरपन सीसी का डिस्प्लेसमेंट देता है। वहीं जो आइसर का प्रो 2049 मॉडल है, ये भी चार टायर के साथ आता है, ये आपको 2000 सीसी का डिस्प्लेसमेंट देता है। तो यहाँ पर आपको डिस्प्लेसमेंट में काफ़ी अंतर देखने को मिलेगा। अशोक लेलैंड का डिस्प्लेसमेंट Eicher Pro 2049 से काफ़ी ज़्यादा है। दोस्तों हम देखेंगे दोनों मॉडल्स की मैक्सिमम पावर को। अशोक लेलैंड का इंजन आपको 140 हॉर्स पावर देता है 2750 आरपीएम में। वहीं जो आइसर का प्रो 2049 मॉडल है, ये आपको 100 हॉर्स पावर देता है 3200 आरपीएम में। तो हॉर्स हॉर्स पावर में भी आपको यहाँ पर काफ़ी अंतर देखने को मिलेगा। नेक्स्ट बात करेंगे दोनों के इंजन के मैक्सिमम टॉर्क के बारे में। अशोक लेलैंड का पार्टनर 360 न्यूटन मीटर का टॉर्क देता है, वहीं आइसर का प्रो 2049 285 न्यूटन मीटर का टॉर्क देता है। तो यहाँ पर आपको टॉर्क में भी बहुत अंतर देखने को मिलेगा दोनों मॉडल्स के। नेक्स्ट अगर हम क्लच को देखते हैं दोनों मॉडल्स के, तो अशोक लेलैंड में 310 mm डाया का क्लच लगा हुआ है, वहीं Eicher Pro 2049 में 280 डाया का क्लच लगा हुआ है। तो दोनों का जो क्लच है इसमें भी आपको अंतर देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट हम बात करें गियर बॉक्स की, तो अशोक लेलैंड में आपको फुली सिंक्रोनाइज्ड गियर बॉक्स मिलता है फाइव स्पीड के साथ, और ये भी मैनुअली ऑपरेट होता है। वहीं बात करें आइसर की, तो इसमें भी आपको फाइव स्पीड गियर बॉक्स मिलता है। इसमें आइसर का three M five D five speed gear box लगे रहता है। तो दोनों का जो गियर बॉक्स है बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, दोनों में फाइव फॉरवर्ड और एक रिवर्स गियर की व्यवस्था अवेलेबल है। तो नेक्स्ट हम देखेंगे दोनों मॉडल्स के स्टीयरिंग को। दोस्तों दोनों जो मॉडल्स हैं उनका स्टीयरिंग लगभग लगभग सेम ही है, दोनों में पावर स्टीयरिंग रहता है और दोनों में टिल्टेबल कॉलम की भी व्यवस्था रहती है। तो यहाँ पर स्टीयरिंग के मामले में दोनों मॉडल्स आपको एक जैसे मिलेंगे।
नेक्स्ट हम बात करेंगे दोनों मॉडल्स के ब्रेक्स के बारे में। जो अशोक लेलैंड का पार्टनर है चार टायर वाला और जो आइसर का प्रो 2049 है, दोनों में हाइड्रोलिक ब्रेक्स आ रहे हैं और दोनों में डिस्क ब्रेक लगे रहते हैं। तो यहाँ पर आपको ब्रेक में भी कोई ज़्यादा अंतर देखने को नहीं मिलेगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे दोनों मॉडल्स के सस्पेंशन के बारे में। तो अशोक लेलैंड का जो है, इसमें फ्रंट का जो सस्पेंशन रहता है, इसमें पैराबोलिक लिप्स लगी रहती हैं और इसके साथ साथ शॉक एब्जॉर्बर आपको मिल जाता है। रियर में आपको सेमी इलेक्ट्रिक लीप्स लगी रहती हैं और रियर में भी आपको शॉक एब्जॉर्बर मिल जाता है। वहीं बात करें आइसर के प्रो 2049 की सस्पेंशन की, तो इसमें आपको grease free semi electrical leaps वाला सस्पेंशन मिल जाता है, जिसमें कि एंटी रोल बार भी लगे रहता है। तो इसमें यहाँ पर एक एडवांटेज है, आपको ग्रीसिंग कराने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। दोस्तों नेक्स्ट हम बात करें दोनों मॉडल्स के टायर्स के बारे में। पहले देखेंगे अशोक लेलैंड के टायर्स को। अशोक लेलैंड में आपको 8.25 के 16 पीआर वाले टायर्स मिल जाते हैं, दो फ्रंट में, दो रियर में और एक स्पेयर टायर। वहीं बात करें Eicher Pro 2049 की, तो इसमें आपको 225 बाई 75 के आर सिक्सटीन के टायर्स मिलते हैं, जो कि चौदह पी आर के रहते हैं। फ्रंट में दो टायर, रियर में दो टायर और एक स्पेयर टायर आपको मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको टायर्स दोनों मॉडल में लगभग लगभग सिमिलर मिलेंगे, सिर्फ प्लाई रेटिंग का अंतर है और नंबर ऑफ टायर्स भी आपको सेम मिलेंगे। नेक्स्ट हम बात करेंगे दोनों मॉडल्स के वेट के बारे में। अशोक लेलैंड का जो पार्टनर है चार टायर वाला, इसका ग्रॉस व्हीकल वेट है बासठ सौ पचास के जी। ये हमने दस फीट लोड बॉडी वाले मॉडल को उठाया है। वहीं इसका पे लोड सैंतीस सौ साठ के जी है, ये भी हमने दस फीट लोड बॉडी वाले मॉडल का उठाया है। और बात करें Eicher Pro 2049 की, तो इसका ग्रॉस व्हीकल वेट उनपचास सौ पचानवे के जी है और पे लोड छब्बीस सौ सतानवे के जी है। तो यहाँ पर आपको मेजर डिफरेंस देखने को मिल रहा है। अशोक लेलैंड की गाड़ी ज़्यादा लोड ले जाने के लिए बनाई गई है। नेक्स्ट हम बात करेंगे दोनों मॉडल्स के कैबिन और सीटिंग कैपेसिटी की। दोनों मॉडल्स का कैबिन बहुत ही शानदार है, जो फ्रंट का फेसिया है बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव है। अशोक लेलैंड में आपको थ्री सीटिंग की व्यवस्था मिल जाती है, तो Eicher Pro 2049 में आपको दो सीट्स की व्यवस्था मिल जाती है, एक ड्राइवर और एक को ड्राइवर। नेक्स्ट हम देखेंगे दोनों मॉडल्स के फ्यूल टैंक कैपेसिटी को। अशोक लेलैंड का जो पार्टनर चार टायर वाला मॉडल आता है, इसमें आपको 90 लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है, जो कि काफ़ी बड़ा फ्यूल टैंक है। और वहीं बात करें Eicher Pro 2049 BS6 model की, तो इसमें आप में आपको 60 लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है। तो यहाँ पर भी आपको मेजर डिफरेंस देखने को मिल रहा है। अशोक लेलैंड की गाड़ी को बड़े फ्यूल टैंक के साथ कंपनी के द्वारा दिया जा रहा है। बात करें दोनों मॉडल्स के डायमेंशंस की, सबसे पहले देखेंगे Ashok Leyland Partner चार टायर वाले मॉडल की डायमेंशंस। इसका व्हील बेस छब्बीस सौ पिचासी एम एम रहता है, चेसिस की लेंथ और हाइट उनपचास सौ बीस एम एम और जो कैबिन की हाइट रहती है वो बाईस सौ पचास एम एम रहती है एफ एस डी मॉडल की। वहीं बात करें Eicher Pro 2049 की डायमेंशंस की, तो इसका व्हील बेस पच्चीस सौ अस्सी एम एम रहता है और इसका जो चेसिस की लेंथ लेंथ रहती है इकतीस सौ सतहत्तर एम एम और जो चेसिस की विड्थ रहती है अठारह सौ तिहत्तर एम एम। तो दोस्तों यहाँ आप समझ गए होंगे कि दोनों गाड़ियों में क्या डिफरेंस है। अशोक लेलैंड की गाड़ी का जो लोडिंग स्पेन है वो ज़्यादा मिलेगा क्योंकि इसका लेंथ और विड्थ ज़्यादा है। वहीं आइसर का लोडिंग स्पेन आपको कम मिलेगा क्योंकि इसकी लेंथ और विड्थ कम है। नेक्स्ट हम बात करेंगे दोनों मॉडल्स के प्राइस की। तो अशोक लेलैंड का पार्टनर 13.45 से आपको 14.67 लाख तक मिल जाता है और वहीं जो आइसर का प्रो 2049 है ये आपको 10.09 लाख से स्टार्ट होता है। दोनों ही मॉडल्स का जो प्राइस मैंने बताया ये एक्स शोरूम प्राइस है, ये सिटी टू सिटी थोड़ा वेरी कर सकता है। तो दोस्तों ये था रिव्यू Ashok Leyland Partner 4 Tyre का आइसर के प्रो 2049 के साथ। आशा करता हूँ आपको सारे स्पेक्स और प्राइस का जो कंपैरिजन है अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको भी किसी ऐसे ही मॉडल का कंपैरिजन वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए। दोस्तों वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।